दुनिया के तॉप क्रिकेटर्स में सुमार विराट कॉली को कौन नहीं जानता 2008 में इंडिया को अंडर 19 क्रिकेट वर्ड कप जिदाने वाले कोली ने 12 साल में क्रिकेट के बुलंदी को छू लिया है अपनी बैटिंग से लोगों का दिल जीतने वाले विराट कोली फैशन आइकन भी है बहुत से सर्वे में कोली मोस्ट सेक्सियस्ट क्रिकेटर्स की लिस्ट में टॉप पर है विराट कोली को टेटूस का भी बहुत शौक है अगर आपने ध्यान दिया होगा तो विराट कोली की बॉड़ी पर टोटल 11 टेटूस हैं और उन सभी टेटूस का कोई ना कोई मतलब जरूर है आए जानते हैं विराट कोली के बॉड़ी पर कौन से टेटूस हैं और उनका मतलब क्या है Everything you should know नमबर 11 ट्राइबल आट टेटूस ही विराट के टेटू की जर्णी स्टार्ट होई थी यह उनका पहला टेटू था ट्राइबल आट एग्रेशन को रिप्रेजेंट करता है और विराट कोली अपने एग्रेशन के लिए वर्ड फेमस है नमबर 10 जैसा कि आप जानते हैं कि विराट कोली के फादर प्रेम कोली अब इस दुनिया में नहीं है विराट कोली अपने फादर को बहुत मिस करते हैं प्रेम कोली नहीं विराट को तीन साल की एज में फर्स्ट टाइम क्रिकेट से इंट्रेड्यूस करवाया था अपने फादर की याद में ही विराट ने उनके नाम प्रेम का टैटू भी करवाया है नमबर एट विराट कोली भगवान शिव में काफी विश्वास करते हैं उनके लेट फोराम पर कैलाश परवत पर ध्यान में लिन भगवान शिव का टैटू है अपने जिन्दिगी में उतार चड़ाओ को फेस करने के लिए खोली भगवान शिव के प्रिंसिपल को ही फॉलो करते हैं नमबर सेवन विराट कोली के राइट सोल्डर पर एक बहुत बड़ा टैटू है जो दिव्य आँग का परतीख है विराट कोली से गौड साई भी बोलते हैं और इसका मतलब बताते हुए कहते हैं कि आप जो कुछ भी करते हैं वो सब उपर आला देखता है इस तरह से आप अपने आप गौड से कनेक्टेट फील करते हैं और इससे हिमन बिंग में भी हेल्प मिलती है नमबर 6 2008 में विराट कोली ने शिलंका के अगेंस्ट वन डे इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू किया था वो इंडिया की तरफ से वन डे इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाले 175th क्रिकेटर बने थे उनकी वन डे कैप का नमबर भी 175 है इस वज़ा से इस नमबर को उन्होंने अपनी बॉड़ी पर एज़ टैटू मेंशन किया है नमबर 5 ODII में डेब्यू के 3 साल बात 2011 में विराट ने टेस्ट क्रिकेट में भी एंटरी की इंडिया की तरफ से टेस्ट खेलने वाले कोहली 269th क्रिकेटर बने थे इस वज़ा से उनकी टेस्ट केप का भी नमबर भी 269 है विराट ने इस नमबर को भी अपनी बॉड़ी पर एज़े मेमोरी टैटू करवाया है नमबर 4 इस पर कोहली ये टैटू मैदान पर उन्हें शान्त रखने में हेल्प करता है नमबर 3 विराट का जन्म 5 नमबर 1988 को हुआ था इनका जोडियक साइन स्कॉर्पियो है स्कॉर्पियो साइन भी विराट कोहली की लाइफ को रिप्रेजेंट करता है एकॉर्टिंग टू स्कॉर्पियो साइन कोहली बहुत जिद्धी है और वो अपनी लाइफ की डिफिकल्टीज से पीछे नहीं हटते इसलिए कोहली ने अपने जोडियक साइन स्कॉर्पियो को अपने राइट हैंड पर इंग्लिश वर्ड में लिखवाया है विराट कोली ने गौट साइ के जश्ट ऊपर हिंदू सिंबल ओम का टैटू कराया है विराट कोली ओम के बारे में बताते हैं कि ये एक युनिवर्सल साउंड है हम सब पूरे युनिवर्स में धूल के एक कंड के बराबर भी नहीं है लेकिन कई बार इगो की बज़ा से हमको लगता है कि हम ही सब कुछ है अब मैं महसूस करने लगाऊं कि हमें यहां होना था ये सब रेंडम नहीं है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिसने जिसने हमारे चैनल को सब्स्राइब कर दिया है उनको दिल से थैंक्स और जिसने चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर दो बहुत महनत लगती है यार वीडियो बनाने में प्लीज प्लीज और सब्स्राइब के बाद बेल नोटिक्रेशन भी आउन कर देना ताकि हमारे निव वीडियो की नोटिकेशन सबसे पहले आप तक पहुच सके नमबर वन विराट के लेफ टाम पर उनका फेवरेट टैटू है ये एक जैपैनीज सेमुराई का टैटू है कोली इस टैटू को लखी मानते हैं जस्टिस करेज विराट कहते हैं कि जैपैनीज सेमुराई के करेक्टर को मैं अपने अंदर भी फील करता हूँ मैं लाइफ पे बहुत चीजों से लड़कर आगे बढ़ा हूँ ये टैटू है मेरे डिजायर और मेहनत को दर्शाते हैं तो ये हैं विराट के ग्यारा टैटूस और उनके मीनिंग्स हम चाहते हैं कि विराट ऐसे ही खेलते रहे और क्रिकेट वर्ड के सारे रिकॉर्ड अपने नाम करें सो गाइस आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, जरूर करना और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स और नॉलेज के साथ थैंक्स वर वाचिंग